Rahim, AFAQ New Sun Series, Keep Learning at Home, Grade 4, English, Unit 1, page number 1 to 6. अच्छा जी स्टूडेंट्स, इस पहले यूनिट में जिसका नाम है लिटिल थिंग्स, हम जो मेन चीज़ें सीखने जा रहे हैं, जो हमारे ऑब्जेक्टिव्स हैं, उनमें से पहले तो ये है कि पोइम को रिसाइट कैसे करना है, फिर डायग्राफ और ट्राइग्राफ का कॉन्सेप्ट, पंक्चुएशन और सॉफ्ट एंड हार्ड साउंड्स जो होती हैं सी और जी की, फिर राइमिंग वर्ड्स हम देखेंगे, काउंटेबल और अनकाउंटेबल नाउन्स का कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे, और फिर प्रोनाउंस और इसी तरह से किसी भी पोइम का सेंट्रल आइडिया कैसे लिखा जाता है। अच्छा, ये जो पोइम है ये जूलिया कार्ने ने लिखी है। अब हम इसको थोड़ा सा आ, पढ़ भी लेते हैं। एक राइमिंग पोइम है। <clears throat> Here we go. Little drops of water, little grains of sand, make the mighty ocean and the pleasant land. So the little moments, humble thought they be, make the mighty ages of eternity. So the little errors lead the soul away from the paths of virtue into sin to stray. Little deeds of kindness, little words of love, make our earth an Eden like the heaven above. जी तो बच्चों, हमें अब ये पूरी पोइम पढ़ने के बाद पता चला कि इसमें जो पोइटस है जूलिया, वो हमें बताना चाह रही है कि जो यूनिवर्स में, हमारी दुनिया में छोटी छोटी चीज़ें हैं, हमें उनको सिर्फ इसलिए हकीर या कमतर नहीं समझना चाहिए कि वो छोटी हैं। जैसा कि आपने देखा, छोटे छोटे पानी के कतरों से बड़े बड़े समंदर बनते हैं। अच्छा जी, अगला हमारा जो सेगमेंट है वो है लिसनिंग एंड स्पीकिंग फोकस। इसमें कुछ ऐसे टिपिकल सेंटेंसेस बताए गए हैं जो हम डेली लाइफ में यूज़ करते हैं। हम ज़रा इनको पढ़ लेते हैं। पहला है thank you, I am grateful, you are a true friend, you are a blessing, you have been very helpful, you are great. जी इसी तरह से हमारा जो नेक्स्ट सेगमेंट है वो है कंप्रीहेंशन फोकस। कंप्रीहेंशन फोकस में हम डिफरेंट क्वेश्चंस को आंसर करते हुए ये देखते हैं कि how much we have learned out of this poem और लेसन, कि हमें चीज़ें कितनी किस हद तक समझ आई हैं। अच्छा जी, पहला सवाल है हु रोट दिस पोइम, ये नज़म किसने लिखी है जी?
जी वेल डन, जूलिया कार्ने, ज़बरदस्त। अच्छा जी, और दूसरा सवाल है how do little deeds of kindness make our life happy? तो इसका जवाब कौन देगा? जी वेल डन। और little deeds of kindness please others and we get same in return. हम दूसरों के साथ अच्छा करते हैं तो हमारे साथ भी अच्छा होता है, तो जाहिर है ऐसे फिर लाइफ अच्छी हो जाती है। तीसरे क्वेश्चन में कहा गया है कि ये कुछ लाइनें हैं पोइम की, इनको ज़रा अपने वर्ड्स में एक्सप्लेन किया जाए। Little deeds of kindness, little words of love, make our earth an Eden like the heaven above. तो इसमें ज़ाहिर है कि शायरा जो है यही बताना चाह रही है कि अगर हम एक दूसरे के साथ पोलाइट वर्ड्स में बात करें, एक दूसरे को पोलाइटली डील करें, तो हम जो है इस दुनिया को जन्नत बना सकते हैं और कोई हार्श वर्ड एक दूसरे के साथ ना बोला जाए और हमेशा एक दूसरे की हेल्प की जाए। अच्छा जी, इसका जो अब चौथा क्वेश्चन है कंप्रीहेंशन फोकस का, उसमें हमें ये कहा गया है कि हमने दो पेयर बनाने हैं डायग्राफ्स के और दो ट्राइग्राफ्स के। तो पहले जो दो पेयर हैं वो है पी आर और सी एच। तो पी आर से जो वर्ड्स बनते हैं इसको कॉन्सोनेंट क्लस्टर भी कहते हैं। पहला है प्रीटी और दूसरा है प्रेज। इसी तरह सी एच से बनने वाले दो वर्ड्स जो कि राइमिंग वर्ड्स हैं वो हैं चाक और चिल। इसी तरह से जो ट्राइग्राफ है एस सी एच, उससे जो दो राइमिंग वर्ड्स बनते हैं वो हैं स्कूल और स्केजुअल। इसी तरह से एस क्यू यू, इससे जो दो वर्ड्स हम बना सकते हैं वो हैं स्क्वैश और स्क्वीज। तो ये डायग्राफ और टायग्राफ से हमने जो है कुछ वर्ड्स बनाए हैं। अब आप इनको अपनी नोटबुक में लिख सकते हैं। तो that's all from this segment. बाकी फोनिक्स फोकस को हम नेक्स्ट सेगमेंट में इंशाल्लाह डिस्कस करते हैं। Thank you.